Hello everyone, welcome to ToppersNotes. I'm Rashmi and let's begin with today's current affairs. हमारा पहला आर्टिकल है कि आईटीसी ने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए यंग डिजिटल इनोवेटर्स लैब को शुरू किया है। सो, अब इसमें क्या-क्या होगा ये देखते हैं। सो, इसमें आईटी बिजनेसेस से लेकर ट्रांसफॉर्मेटिव डिजिटल स्ट्रैटेजीज को क्राउडसोर्स करने के लिए डिजिटल स्पेशलिस्ट होंगे। एंड साथ में इस कंपनी ने एक डिजीनेक्स्ट नाम के काउंसिल का भी गठन किया है। तो ये जो डिजीनेक्स्ट है इस काउंसिल में आईटीसी के सीनियर मैनेजर्स होंगे एंड ये जो डिजीनेक्स्ट है ये हाई इम्पैक्ट डिजिटल इंटरवेंशंस को आइडिएट एंड स्पॉन्सर करेगा, मतलब निष्क्रिय और प्रायोजित करेगा। हमारा अगला आर्टिकल है कि इंडियन टेनिस के एक लेजेंड का निधन हो गया, उनका नाम था अख्तर अली। सो, जो अख्तर अली थे वो डेविस कप के एक पूर्व कोच रह चुके हैं एंड इंडियन टेनिस के एक लेजेंडरी फिगर के रूप में इन्हें जाना जाता है। इनकी जो कोचिंग स्टाइल थी वो थोड़ी डिफरेंट थी, ये अग्रेसिव सर्व और वॉली गेम्स के कारण जाने जाते थे, मतलब इनकी इस कोचिंग स्टाइल के लिए जाने जाते थे। एंड इन्होंने कई करियर्स को शेप दिया जिसमें कि शामिल है लिएंडर पेस एंड उनके खुद के बेटे का करियर जिनका नाम है जीशान अली। एंड साथ में इनकी कोचिंग ने विजय अमृतराज और रमेश कृष्णन को भी काफ़ी इन्फ्लुएंस किया। सो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपको ये नाम याद रखना है, अख्तर अली। हमारा अगला आर्टिकल है कि पोप फ्रांसिस ने एक सीनियर सेनेट पोस्ट पर पहली बार एक महिला को अपॉइंट किया है। सो ये पहली बार हुआ है कि किसी महिला को इस वरिष्ठ महासभा में नियुक्ति मिले। तो पोप फ्रांसिस ने ऐसा कर कर जो कैथोलिक ट्रेडिशन है, उस लंबे समय से जो चला आ रहा ट्रेडिशन है उसको तोड़ा है। एंड अब इस पोस्ट की बात करते हैं तो इसमें जो महिला जब इस पद को धारण करेगी तो वो वोटिंग राइट्स के साथ इस पद को धारण करेगी इस बॉडी में। एंड ये जो बॉडी है ये मेजर क्वेश्चंस ऑफ डॉक्ट्रिन पर स्टडी कर रही है, मतलब सिद्धांत के प्रमुख प्रश्नों का अध्ययन कर रही है। अब जानते हैं इन लेडी के बारे में। सो ये एक फ्रेंच वुमेन है जिसका नाम है नेटेली बैकवर्ड। सो ये पहली महिला है जिन्हें इस बिशप की धर्मसभा में एक अंडर सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया है। हमारा अगला आर्टिकल असम से रिलेटेड है। तो यहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने असोम माला का इनॉग्रेशन किया, असोम माला को लॉन्च किया है एंड साथ ही में दो हॉस्पिटल्स के फाउंडेशन स्टोन को भी रखा है, दो हॉस्पिटल्स की नींव को रखा है। अब जानते हैं असोम माला के बारे में। तो ये असोम माला जो प्रोजेक्ट है ये भारत माला प्रोजेक्ट के अनुरूप ही शुरू किया गया है। एंड ये जो प्रोजेक्ट है ये असम का जो ड्रीम है कि हर गांव हर शहर में बहुत ब्रॉड रोड्स हों एंड हर गांव से बहुत अच्छी कनेक्टिविटी हो, इस ड्रीम को पूरा करेगा। अब एक इम्पॉर्टेंट बात ये कि अब ये जो प्रोजेक्ट है ये नई गति पकड़ेगा बिकॉज इस बजट में जो बुनियादी ढांचा है उसकी ग्रोथ के लिए, उसकी प्रोग्रेस के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा जोर दिया गया है। अब असम के बारे में देखें तो असम का कैपिटल है डिस्पुर एंड यहाँ के चीफ मिनिस्टर का नाम है सर्बानंदा सोनोवाल।
हमारा अगला आर्टिकल मध्य प्रदेश से रिलेटेड है। सो यहाँ पर मांडू मांडू फेस्टिवल में सभी टूरिस्ट का स्वागत करने के लिए तैयार है। सो आपको ये याद रखना है कि मांडू फेस्टिवल कहाँ का होता है। सो ये होता है मध्य प्रदेश का। एंड ये जो फेस्टिवल है ये दो दिन का होता है एंड इसे ऑर्गेनाइज कर रहा है एमपी टूरिज्म। एंड अब इसमें क्या-क्या शामिल होगा वो देख लेते हैं। इसमें है heritage walk, cycling tours, photo contest, yoga workshop, musical performances और भी बहुत कुछ। एंड साथ में सरकार ये भी सुनिश्चित करेगी कि पूरे इवेंट में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाए। एंड साथ में ये सभी टूरिस्ट्स के लिए भी मैंडेटरी होगा कि वो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें एंड सभी सेफ्टी मेजर्स भी लें। हमारा अगला आर्टिकल है कि हॉल ने कहा है K A two twenty six T utility chopper में तैंतीस परसेंट स्वदेशी सामग्री है। अब इसमें हम टोटल स्वदेशी सामग्री को देखें इस K A two twenty six T utility helicopter में, जिसे कि इंडिया और रशिया ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत बना रहा है, तो वो है सत्ताईस से तैंतीस परसेंट, मतलब सत्ताईस से तैंतीस परसेंट ये स्वदेशी सामग्री है इस हेलीकॉप्टर में। एंड अब ये जो हेलीकॉप्टर है K A two twenty six T, ये पुराने जो चीता हेलीकॉप्टर है एंड चेतक हेलीकॉप्टर है उनके बेड़े की जगह लेगा। हमारा अगला आर्टिकल वन पर्सन कंपनी से रिलेटेड है। तो जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है एक व्यक्ति कंपनी, सो ये वो कंपनीज होती हैं जिन्हें एक व्यक्ति के द्वारा शेयरधारक के रूप में इन्हें बनाया जा सकता है, मतलब स्टेक होल्डर कोई एक व्यक्ति हो सकता है एंड इन कंपनीज को फॉर्म कर सकता है। इन इंडिया मतलब भारत में इस कॉन्सेप्ट को कंपनीज एक्ट ऑफ 2013 के तहत इंट्रोड्यूस कराया गया था। एंड ये जो इंट्रोडक्शन था ये किसी के सजेशंस पर बेस्ड था। अब किसके सजेशंस पर? ये जे जे ईरानी कमेटी के सजेशंस पर बेस्ड था, जिन्होंने 2005 में कंपनी लॉ के लिए अपने रिकमेंडेशंस को सबमिट किया था। हमारा अगला आर्टिकल है कि हमारे प्रेसिडेंट ने जनरल थिमाया मेमोरियल म्यूजियम का इनॉग्रेशन किया। सो, ये याद रखना ज़रूरी है कि ये म्यूजियम कहाँ पर है एंड किसने इसका इनॉग्रेशन किया है। तो अब देखते हैं कि जो इनॉग्रेशन किया गया है ये मेदिकेरी में किया गया है, जो कि कर्नाटका की कोडागू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। एंड अब जनरल कोदेंद्र सुब्बाया थिमाया के बारे में जाने तो इनका टाइम पीरियड ये रहा 1906 से 1965 तक। ये एक डिस्टिंग्विश्ड शोल्डर के रूप में जाने जाते थे एंड इंडियन आर्मी में उन्होंने as a chief of army staff के रूप में भी काम किया है। ये उन्होंने 1957 टू 1961 तक किया है एंड ये बहुत ही क्रूशियल ईयर्स थे। अब आप जान मान सकते हो कि क्यों क्रूशियल ईयर्स थे, बिकॉज 1962 में चाइना के साथ हमारा एक वॉर हुआ था। सो ये जो पूरा टाइम पीरियड है इसमें ये आ, बहुत ही क्रूशियल इवेंट्स था। एंड ये अकेले ऐसे भारतीय थे जिन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान युद्ध में इन्फेंट्री ब्रिगेड की कमान संभाली थी। मतलब इन्फेंट्री ब्रिगेड को संभालने वाली पहले कोई इंडियन थे।
हमारा अगला article fourteenth international children's film festival से रिलेटेड है, जिसे रिसेंटली बांग्लादेश में कंक्लूड किया गया है। सो, ये जो फेस्टिवल है ये पूरा सात दिन लंबा फेस्टिवल है जिसे ऑर्गेनाइज करता है children's film society C F S and ये भी बांग्लादेश का है। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये पता होना कि इसे कौन ऑर्गेनाइज करता है। सो, इसे करता है organise C F S children's film society and ये भी बांग्लादेश बेस्ड है। एंड इस इवेंट में 37 कंट्रीज की 179 फिल्म्स को दिखाया जाएगा। एंड बांग्लादेश के अलावा इंडिया की films Armenia, US, UK, Ireland, Japan and China भी इन उन देशों में शामिल है जिनकी पिक्चर्स को इस फेस्टिवल में दिखाया जाएगा। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि एक डच फिल्म जिसका नाम है जैकी एंड उप जैन, इसे बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है। सो ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इस मूवी का आपको नाम याद रखना है एंड ये कहाँ की है वो याद रखना है। अब देखते हैं कुछ और इन्फॉर्मेशन। सो अर्मेनिया की एक फिल्म स्टॉक्स नेस्ट के लिए एनी ओनागियासान को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है एंड इस पूरे इवेंट की कंक्लूडिंग सेरेमनी में टोटल 12 अवार्ड्स दिए गए हैं, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट है वो ये है कि बांग्लादेशी फिल्म माटी को यंग टैलेंट अवार्ड से नवाजा गया है एंड वहीं पर एक फिल्म है लॉटरी जिसे यंग टैलेंट अवार्ड के अंतर्गत एक स्पेशल मेंशन मिला है। हमारा अगला आर्टिकल है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2021-22 के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए 16,000 करोड़ रुपीस का आवंटन किया है। सो ये जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है इसे 2016 में लॉन्च किया गया था एंड इसे लॉन्च किया था ministry of agriculture and farmers welfare. So ये 2016 एंड जिसने इसे लॉन्च किया है उस मिनिस्ट्री का नाम आपको याद होना चाहिए। अब ये जो स्कीम है ये एक रिप्लेसमेंट स्कीम है, मतलब ये किसी दूसरी स्कीम के जगह पे आई है। सो वो दो स्कीम्स का नाम है national agriculture insurance scheme N A I S and जो दूसरी स्कीम है वो है modified national agriculture insurance scheme M N A I S. तो इन दोनों स्कीम्स के जगह पर आई है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। और इस योजना का एम ये है कि जब किसी भी नेचुरल कैलामिटीज़ के कारण, कीड़े के कारण या किसी बीमारी के कारण फसल जब नष्ट हो जाती है तो ये किसानों को इंश्योरेंस कवरेज प्रोवाइड कर पाए एंड साथ में फाइनेंशियल सपोर्ट भी दे, मतलब ये किसानों की आय को स्थिर बनाए रखने में मदद करती है। हमारा अगला आर्टिकल नंदा देवी ग्लेशियर बर्स्ट से रिलेटेड है। सो, अब इस बर्स्ट के बारे में देखते हैं। So glacier lake outburst flood, ये वो फ्लड होते हैं जब कोई ग्लेशियर लेक पर जो डैम बना होता है वो फेल हो जाता है एंड जो लेक है वहाँ से वो आउटबर्स्ट हो जाती है एंड फ्लड आ जाता है। सो, इस ऋषिगंगा रिवर में जब पानी का बहाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया, मतलब पानी और चढ़ने लग गया, तब इसने जो ऋषिगंगा पर एक स्मॉल हाइड्रो प्रोजेक्ट है उसके एक मेजर हिस्से को, उसके एक बड़े हिस्से को भी एकदम बहा दिया है। एंड साथ में ये जो फ्लैश फ्लड है उसने धौली गंगा जो कि अलकनंदा रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है उस पर तपोवन पर जो एनटीपीसी का एक डाउनस्ट्रीम हाइड्रो प्रोजेक्ट है उसको भी काफ़ी प्रभावित किया है।
सो नंदा देवी ग्लेशियर के कारण उत्तराखंड में काफ़ी बाढ़ आ गई है एंड उसने हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के एक बड़े हिस्से को भी बहा दिया है एंड साथ में कुछ घरों को भी बहा दिया है। सो, हमारा अगला आर्टिकल है कि प्रधानमंत्री ने वेस्ट बंगाल के हल्दिया में 4700 करोड़ रुपीस के नेशनल प्रोजेक्ट्स को समर्पित किया है, डेडिकेट किया है। तो अब देखते हैं वो प्रोजेक्ट्स कौन-कौन से थे। तो सबसे पहले तो आईओसीएल के प्रोजेक्ट जिसका नाम है सेकेंड कैटालिटिक आइसो डीवैक्सिंग यूनिट, इसकी आधारशिला रखने के बाद प्रधानमंत्री ने तीन और प्रोजेक्ट्स को इनॉग्रेट किया। अब उन तीन प्रोजेक्ट्स के नाम देखते हैं। सो एक है बीपीसीएल का एलपीजी इंपोर्ट टर्मिनल, इसको हल्दिया में इनॉग्रेट किया, और गेल का Dobhi Dugarpur natural gas pipeline, और National Highway Authority of India का four lane ROB cum flyover at Ranichak, इसे रानीचक में इनॉग्रेट किया। सो ये हो गए पूरे चार प्रोजेक्ट, एक आईओसीएल का, एक बीपीसीएल का, एक, एक गेल का और एक National Highway Authority of India का। सो ये चार प्रोजेक्ट्स हैं जो उन्हें वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल के हल्दिया में, अ, समर्पित किए हैं। एंड साथ में उन्होंने ये भी कहा कि ये जो डोभी दुर्गापुर का जो नेचुरल गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट है, इससे पूरे वेस्ट बंगाल के लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। सो अब वेस्ट बंगाल के बारे में देखें तो वेस्ट बंगाल में दीदी की सरकार है, ममता बनर्जी वहाँ की चीफ मिनिस्टर हैं एंड गवर्नर हैं जगदीप धनखड़। हमारा अगला आर्टिकल है कि कुरुबास जो कि एक कम्युनिटी है, ये शेड्यूल्ड ट्राइब का टैग चाहती है। तो पूरे कर्नाटका में अभी बड़ी-बड़ी रैलियां निकाली जा रही हैं एंड उसमें कई मिनिस्टर्स भी शामिल हैं। तो वो ये चाहते हैं कि इस मतलब इस कम्युनिटी के लीडर्स ये चाहते हैं कि इस कुरुबा ट्राइब, कुरुबा कम्युनिटी को शेड्यूल्ड ट्राइब के लिस्ट में जगह मिल जाए। एंड अब देखते हैं ये कुरुबा है क्या, ये कुरुबा कम्युनिटी के बारे में। तो इसे कुरुबा गौड़ा, कुरुमा या फिर कुरुम्बार के नाम से भी जाना जाता है। ये एक हिंदू कास्ट के कम्युनिटी है जो कि कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से बिलोंग करती है। एंड कर्नाटका में स्पेशली देखें तो ये वहाँ की तीसरी सबसे बड़ा कम्युनिटी है, मतलब तीसरा सबसे बड़ा कास्ट ग्रुप है। एंड ट्रेडिशनली ये लोग शेफर्ड्स थे, पोस्टमैन थे एंड जो जागीरदार रहते हैं ये सब थे।
सो, आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching.